गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो? हम आज सॉल्व करेंगे सेक्शन बी वोकेबुलरी। कल हमने क्या किया था? कल हमने लेसन नंबर टेन स्टार्ट किया था, राइट? और वो किस बारे में था? The clever frog, जो चतुर क्या था? चतुर, यस, चतुर मेंढक के बारे में था। उसके बारे में हमने पूरी स्टोरी देखी और साथ ही में सेक्शन ए सॉल्व किया था, उसकी exercise A one and A two, right? और आपको होमवर्क में भी दी थी। होप आप लोगों ने वो होमवर्क किया होगा। वेरी गुड। आज हम सॉल्व करेंगे exercise B one. Fill in the missing letters to make words that are in the lesson. Okay, हमें क्या करना है? यहाँ पे जो मिसिंग लेटर्स है ये वर्ड में, वो हमें फिल करने हैं और वो किस तरीके से, वो लेटर्स हमारे ऑलरेडी हमने लेसन में पढ़े हुए हैं वैसे। ओके ओके फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक लड़का है, जैसे कि आपको जब भूख लगती है घर पे तो आप क्या कहते हो मम्मी से? मम्मी मुझे भूख लगी है, और सीधा पेट की ओर हाथ रखते हो, राइट? उसी तरीके से टाइगर ने क्या कहा था? टाइगर भी हंग्री था, तो मैंने तो आंसर बोल दिया, जब हम भूखे होते हैं तो उसे कहते हैं हंग्री, यानी कि उसका मतलब है H U N G R Y. तो हमें यू एंड जी हमारे जो लेटर्स मिसिंग थे वो हमने फिल कर दिए। फिर ये देखो, ये आपको क्या दिख रहा है? पी से पॉन्ड, तालाब है ये, तो लिखना है P O N D pond. फिर ये देखो, मेंढक ऐसे वेव कर रहा था, बाय बाय बोल रहा था ना, तो ये हमें स्पेलिंग बता रहा है W A V E D waved. फिर आगे टाइगर, टाइगर ने क्या किया था मेंढक को? उसको पंच किया था, right? P O U N C E D pounced. फिर ये देखो, लड़का कैसा है? गंदा है, राइट? उसके कपड़े और मुंह सब गंदे हैं, तो क्या आएगा? D I R T Y dirty. फिर है ये बड़ा सा पत्थर, यानी कि आर ओ सी के रॉक। ये हो गई हमारी exercise B1 सॉल्व। अब हम सॉल्व करेंगे exercise B2। इसमें क्या करना है? Circle the odd words in each set. Number one is done for you. हमें क्या करना है? ये सारे वर्ड्स दिए गए हैं एक लाइन में, उसमें से एक वर्ड ऐसा है जो बाकी लोगों से अलग है, तो हमें उसके ऊपर बाकी वर्ड से अलग है तो उसके ऊपर हमें सर्कल करना है। Okay, for example tail, neck, eye and horse. तो ये देखो, टेल, neck and eye वो सब हमारे शरीर के अंग है राइट शरीर के हिस्से में आता है, लेकिन हॉर्स यानी घोड़ा, वो शरीर के हिस्से में आता है नहीं, इसलिए वो ऑड वर्ड हुआ। उसी तरीके के हमें ये सारे वर्ड सॉल्व करने हैं। फिर सेकेंड अभी हम देखते हैं roar look meow and bark देखो रॉर किसे कहते हैं? जब सिंह दहाड़ता है, शेर दहाड़ता है तो उसे रॉर कहते हैं। फिर लुक यानी देखना, म्यू यानी हम बिल्लियां मियाऊ करती है, राइट? और बार्क जो कुत्ते होते हैं वो बार्क करते हैं। तो इस सब में ऑड वर्ड क्या है? ये सब आवाजें हैं। और लुक यानी तो देखना, वो लुक हमारा ऑड वर्ड हुआ, ओके? फिर आगे है rat, hole, rabbit and camel. तो देखो रैट, रैबिट एंड कैमल ये तीनों एनिमल्स के नाम है। और होल यानी छेद, वो हमारा ऑड वर्ड हुआ, ओके? तो उसके ऊपर हमें सर्कल करना है। Pencil, book, flower and pen. ये देखो पेंसिल, बुक एंड पेन, ये सारी स्टेशनरी की आइटम हुई, लेकिन फ्लावर स्टेशनरी कहलाएगा? स्टेशनरी यानी हमें लिखने में और पढ़ने में हेल्पफुल मिले वैसी चीजें, तो फ्लावर हमें वो चीजें नहीं है, ठीक है? तो वो फ्लावर हमारा ऑड वर्ड हुआ। फिर आगे car, plate, glass and spoon. तो ये सब देखो यहाँ पे प्लेट, ग्लास एंड स्पून, ये सारी चीजें किचन में यूज होती है, लेकिन कार किचन में यूज होती है नहीं, इसीलिए कार हमारा ऑड वर्ड आउट है, ओके? फिर है elephant, giraffe, deer and peacock. ये बताओ इसमें से क्या ऑड वन है? यस, पीकॉक। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एलिफेंट, जिराफ एंड डियर ये सारे एनिमल है और पीकॉक एक बर्ड है, इसीलिए। समझ में आ गई? वेरी गुड। अब हम सॉल्व करेंगे exercise B three. Write S H in the blanks to make complete words. हमें यहाँ पे जहाँ पे भी ब्लैंक लिखी हुई है वहां पे हमें एस एच लिखना है। Then read the words aloud. फिर जोर से आपको वर्ड्स पढ़ने हैं, ठीक है? जैसे कि मैं आपको एस एच शट यानी बंद करना, S H I P ship, ship यानी जहाज। तो इस तरीके से ये सारे वर्ड्स आपको, सारे वर्ड्स में आपको एस एच लिखना है, ठीक है? फिर देखो यहाँ पे पीछे लिखना है एस एच, तो डी I S H यानी डिश।
P U S H push push यानी धक्का देना। ये बाकी के वर्ड्स में भी आपको एस एच लिख के फिर वो वर्ड्स आपको बोलने हैं, ठीक है? तो ये एक्सरसाइज आपको खुद से करनी है, ओके?